नमस्कार, आप सभी का AGAINSTcorruption 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 RTI Act 2005 के तहत सूचना आयोग भी RTI Act के दायरे के अंदर है, इसलिए हम अपने अपने राज्य सूचना आयोग या केंद्र सूचना आयोग से भी सूचना अवश्य मांग सकते हैं। इसकी जानकारी के लिए आप सूचना आयोग के कार्यालय में अपना अपना आवेदन देकर सूचना अधिकार अधिनियम 2005 से संबंधित कोई भी जानकारी आप लोग अवश्य ले सकते हैं। तो अपने राज्य के सूचना आयोग में किस प्रकार प्रपत्र क द्वारा सूचना मांगेंगे, इसकी जानकारी आज हम लोग इस वीडियो के माध्यम से प्राप्त करेंगे। जो अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक अवश्य कर लें, जिससे इस तरह के हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे तथा इसे इतना शेयर करें कि हर भारतीय को इसकी जानकारी आसानी से हो सके और वे सूचना आयोग में भी सूचना प्राप्त करने के लिए RTI आसानी से लगा सके तथा इसे एक लाइक अवश्य कर देंगे। चलिए, मैं बिहार राज्य सूचना आयोग में एक प्रपत्र क द्वारा सूचना मांगने का प्रयास कर रहा हूँ। आप लोग भी इस तरह अवश्य सूचना मांगेंगे। तो लिखेंगे, सेवा में लोक सूचना पदाधिकारी, सूचना आयोग का कार्यालय, सूचना भवन, पटना 15। यह बिहार राज्य सूचना आयोग का पता है, इसलिए मैंने लिखा है। यहाँ आवेदक अपना नाम लिखेंगे, अपना पूरा पता लिखेंगे। मैं यहाँ अपनी माँ के नाम से एक RTI आवेदन लगा रहा हूँ। आप लोग भी अवश्य अपने अपने राज्य सूचना आयोग में भी RTI लगाएंगे। तो मैं किस तरह की जानकारी प्राप्त करना चाहता हूँ, आप लोग अवश्य देखें। यह हर व्यक्ति के लिए अति महत्वपूर्ण है। मैं RTI Act 2005 से संबंधित निम्नलिखित जानकारी चाहती हूँ। पहला, धारा 20(1 के तहत किस किस स्थिति में दोषी पीआईओ पर कार्रवाई किया जाता है, इसका क्या मापदंड है, इसकी संपूर्ण जानकारी चाहती हूँ। दूसरा, धारा 20(2 के तहत किस किस स्थिति में दोषी पीआईओ पर कार्रवाई किया जाता है, इसका क्या मापदंड है, इसकी भी संपूर्ण जानकारी चाहती हूँ। तीसरा, यदि पीआईओ द्वारा सूचना देने में विलंब के कारण आवेदक को क्षति होती है तो इसके लिए आवेदक को धारा उन्नीस आठ बी के तहत आवेदन देने के लिए आवेदक को कहां और किस मापदंड के आधार पर आवेदन देना होता है, इसकी जानकारी भी उपलब्ध कराने की कृपा की जाए।
इस प्रकार हम लोग सूचना अधिकार अधिनियम के तहत सूचना आयोग से भी आवश्यक जानकारी ले सकते हैं और इसके लिए भी दस रुपये का बिहार में शुल्क रखा गया है। जो गरीबी रेखा से नीचे के हैं, जो के पास राशन कार्ड है, वो निःशुल्क सूचना ले सकते हैं। तो मेरी माँ के नाम से राशन कार्ड है, इसलिए मैंने यहाँ मैं गरीबी रेखा से नीचे के परिवार से हूँ, मेरा राशन कार्ड संख्या इतना है। अपना राशन कार्ड संख्या भी यहाँ लिख देंगे, अपना हस्ताक्षर करेंगे, मोबाइल नंबर और पूरा पता लिखेंगे। स्थान मैं भागलपुर ज़िले से हूँ, दिनांक आज का डेट लिखेंगे। जब भी आप लोगों को सूचना आयोग से भी सूचना लेनी हो तो अवश्य इस प्रकार प्रपत्र क द्वारा सूचना मांग सकते हैं। सादे कागज़ पर भी आप लिखकर सूचना इस प्रकार मांग सकते हैं। जिन्हें राशन कार्ड ना हो वे दस रुपये का भारतीय नॉन जुडिशरी स्टाम्प या भारतीय पोस्टल ऑर्डर या आप बैंक ड्राफ्ट के माध्यम से भी यहाँ इसमें भर देंगे। मैं दस रुपये का भारतीय पोस्टल ऑर्डर तिथि इतना से रसीद संख्या इतना से भुगतान किया है। जो भी बैंक ड्राफ्ट देंगे बैंक ड्राफ्ट दिखेंगे या जो भी आप शुल्क के रूप में देना चाहते हैं वो यहाँ दे सकते हैं। और नगद भी आप सूचना आयोग में जाकर आप नगद भी शुल्क देकर यह सूचना ले सकते हैं। जय हिंद।